हेलो फ्रेंड्स, तो अभी तक देखिए हमने java पर फाइव वीडियोज़ को अपलोड कर दिए हैं। मेक श्योर कि आप वो चार पांचों वीडियो देखो और तभी आपको बहुत अच्छी तरह से ये समझ में आएंगी। तो अपने पिछले वीडियो में हमने बात किया था कि अगर हमें बेसिक स्ट्रक्चर समझना है java के प्रोग्राम का, तो उस प्रोग्राम में यार क्या होता है, भले ही वो प्रोग्राम बहुत छोटा सा होता है लेकिन उसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट इन्वॉल्व हो जाते हैं। जैसे फंक्शन का कॉन्सेप्ट होता है, क्लास का कॉन्सेप्ट होता है, वेरिएबल्स का कॉन्सेप्ट होता है, static की static का क्या कॉन्सेप्ट होता है, static चाहे वेरिएबल हो या फंक्शन हो, क्या उनका क्या कॉन्सेप्ट होता है। तो ये सारी बहुत सारी चीज़ें हमने एक्सप्लेन की थी। हमने समझा था कि ये System.out.println() क्या होता है, इसको किस तरह से हम लोग यूज करते हैं, प्रिंटलन मेथड क्या करता है, है ना। प्रिंटलन मेथड को जब भी हम कॉल करते हैं तो वो हमारे डेटा को राइट करता है, लेकिन अगर वो डेटा को राइट करता है तो डेटा को कहाँ पर राइट करेगा, हमारे हमारे कंसोल पर डेटा को राइट करेगा या किसी फाइल में डेटा को राइट करेगा, वो सारी चीज़ें हमने समझी थी। हमने ये भी देखा था कि जब भी हम आउट का यूज़ करके प्रिंटलन मेथड को कॉल करेंगे तो ये प्रिंटलन जो होगा हमारे कंसोल पर डेटा को राइट करता है, क्योंकि इस आउट ऑब्जेक्ट को हमारे कंसोल के साथ में एसोसिएट किया गया है। इसीलिए जब हम लोग आउट का यूज करके प्रिंटलन मेथड को कॉल करेंगे तो डेटा जो होगा हमारे कंसोल पर राइट होगा। फिर उसके बाद हमने ये भी देखा था कि अगर हम आउट का यूज नहीं करना चाहते, हम अपना खुद एक प्रिंट स्ट्रीम क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना चाहते हैं, उसके बाद प्रिंटलन मेथड को कॉल करना चाहते हैं, तो क्या करेंगे। अच्छा देखिए, हम लोग प्रिंटलन को कॉल कर रहे हैं ताकि हम लोग डेटा को राइट कर सकें। अब इसको कॉल करना है तो हमें इसका ऑब्जेक्ट चाहिए। अब आउट हमारे पास एक पहले से प्री डिफाइंड ऑब्जेक्ट है, तो या तो हम उसका यूज कर लें या तो हम अपना खुद का बनाएं। खुद का जब हम लोग बनाते हैं तो इस तरह से जब हम लोग प्रिंट स्ट्रीम क्लास का पीएस नाम से ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो यहाँ पर हमें एक डेस्टिनेशन प्रोवाइड करना पड़ता है कि डेटा को आप कहाँ पर राइट करना चाहते हो। तो अगर आपको किसी फाइल में डेटा को राइट करना है तो आप सिंपली यहाँ पर क्या करोगे, फाइल का नाम पास कर दोगे, जैसे file one dot T X T. तो जब भी आप पीएस का यूज करके, ऑब्जेक्ट का यूज करके प्रिंट मेथड को कॉल करोगे तो वो डेटा हमारी इस फाइल में राइट होगा, हमारे कंसोल पर नहीं राइट होगा। लेकिन अगर आप चाहते हो कि ये पीएस का यूज करके जब भी हम प्रिंट मेथड को कॉल करें तो वो डेटा हमारे कंसोल पर प्रिंट हो, तो हम लोग यहाँ पर अपने कंसोल का, हमारे जो कंसोल को रिप्रेजेंट करता है उसे हम पास कर सकते हैं। और हमारे हमारे कंसोल को कौन रिप्रेजेंट करता है, system dot out. System dot out standard output stream है। स्टैंडर्ड आउटपुट स्ट्रीम से मतलब ये है कि डेटा कहां पर राइट होने वाला है। आउटपुट स्ट्रीम का मतलब डेटा जहां पर राइट होने वाला है। तो ये हमारे स्टैंडर्ड आउटपुट स्ट्रीम यानी कि कंसोल को रिप्रेजेंट करता है। तो जब हम ये पास कर देंगे सिस्टम डॉट आउट, तो ये जो हमारा पीएस होगा, ऑब्जेक्ट है, वो हमारे कंसोल से एसोसिएटेड हो जाएगा। और अगर वो हमारे कंसोल से एसोसिएट हो गया तो जब भी हम प्रिंट मेथड को कॉल करेंगे उसका यूज करके, तो डेटा हमारे कंसोल पर राइट होगा।
है ना। तो ये सारी चीज़ें हमने बात की थी और आई होप कि आपको समझ में आई होंगी। अब चलिए हम लोग java के प्रोग्राम की बात करते हैं। तो हमने यहाँ पर तीन प्रोग्राम लिखे हैं, अभी हम तीनों प्रोग्राम को आपको रन करके दिखाएंगे। ये तीनों प्रोग्राम आपको नहीं समझने हैं, आपको सिर्फ और सिर्फ जो java का बेसिक प्रोग्राम है ये वाला प्रोग्राम, इसको दिल से समझना है और यही आपको समझना है। अगर ये ना समझ में आए अभी तो कोई बात नहीं, इसको रट्टा मार लेना है और इतना काम तो आपको करना ही करना है। आगे जैसे जैसे मैं java के कोर्स को प्रोसीड करूंगा तो ऑटोमेटिक आपके सारे डाउट्स क्लियर होते जाएंगे। चलिए हम इसकी शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हमने लिखा है क्लास और उसके बाद हमने लिखा है क्लास का नाम। java में कोई भी चीज़ बिना क्लास के आप नहीं लिखेंगे। अगर आपने सी और सी प्लस प्लस पढ़ी है तो वहाँ पर जो main function होता था वो तो क्लास के अंदर होता ही नहीं था। java में main function को भी हम लोग क्लास के अंदर ही लिखते हैं, है ना। अगर आपने सी सी प्लस प्लस पढ़ी है तो वहाँ पर आपने main function देखा था, वहाँ पर भी हम लोग main function में आर्गूमेंट्स को पास कर सकते थे। और ये void क्या है, रिटर्न टाइप है। यहाँ पर दो चीज़ें एक्स्ट्रा आ गई हैं, public एंड static, है ना। चलिए हम लोग ब्रेक डाउन करते हैं। तो सबसे पहले हम लोगों ने लिखा क्लास और ये क्लास की बॉडी हो गई यहाँ से, और क्लास का नाम हमने लिखा। अब आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, हमने जब क्लास का नाम लिखा तो पहला लेटर कैपिटल में लिखा है। इसका मतलब जब भी आप क्लास का नाम लिखेंगे तो क्लास के नाम को हमेशा आपको कैमल केस में लिखना है। कैमल केस में लिखने का मतलब ये होता है, जैसे मान लीजिए आपको नाम लिखना है अपनी क्लास का टेस्ट एग्जाम्पल, तो आप लिखेंगे टेस्ट एग्जाम्पल में ई को कैपिटल करेंगे, इस तरह से आप लिखेंगे। आपको लिखना है एग्जाम्पल तो आप लिखेंगे एग्जाम्पल। आप लिखेंगे कि एनिमल क्लास तो आप लिखेंगे A N I M A L animal class, इस तरह से कैमल केस में। यानी कि जैसे एनिमल एक वर्ड है तो इसको आप इस तरह से लिखेंगे और क्लास एक वर्ड है तो उसको सी कैपिटल करेंगे। इसे हम बोलते हैं कैमल केस नोटेशन। तो इसको आपको फॉलो करना है। java में कुछ कन्वेंशंस हैं जो फॉलो किए जाते हैं और सब लोग फॉलो करते हैं, है ना। ताकि देखिए आप अगर java का प्रोग्राम लिख रहे हैं तो आपकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना यार कि अगर दूसरा बंदा भी आपका प्रोग्राम देखे तो वो अच्छे से समझ जाए कि हाँ यार क्या है, है ना। इसीलिए कुछ स्टैंडर्ड चीज़ों को सब लोग फॉलो करते हैं और आपको भी फॉलो करना चाहिए। अब जैसे यहाँ पर हमने लिखा क्लास का नाम में ई को कैपिटल कर दिया, क्या ये मैंडेटरी है? नहीं, ये मैंडेटरी नहीं है, लेकिन हमने किया है तो ये कन्वेंशन है, आपको भी फॉलो करना है। तो हमने लिखा क्लास और क्लास का नाम लिखा और ये हमारी होगी क्लास की बॉडी। अब इस क्लास के अंदर हम कई सारे फंक्शंस और वेरिएबल्स बना सकते हैं। अभी फिलहाल के लिए हमने main function बनाया है, तो इसके लिए लिखा हमने public static void main और स्ट्रिंग हमने लिखा एक अरे बनाया है और इस अरे का नाम क्या है, ए आर जी एस। इसको हम लोग ब्रेकडाउन करते हैं। public कोई भी चीज़ के public होने का मतलब क्या है कि उस चीज़ को हम लोग क्लास के बाहर से एक्सेस कर सकते हैं, है ना। अब अगेन मैं सी प्लस प्लस की थोड़ी सी बात करता हूँ। अगर आपने वहाँ पर पढ़ा होगा सी प्लस प्लस अगर आपने पढ़ी है तो आपको ये जो कीवर्ड्स हैं public या प्रोटेक्टेड या प्राइवेट, इन सारी चीज़ों को आपको बारे में पता होगा, आपको static कीवर्ड के भी बारे में पता होगा। इनफैक्ट आपको इन सारी चीज़ों के बारे में पता होगा अगर आपने सी प्लस प्लस पढ़ी है तो। तो चलिए हम लोगों ने लिखा public. Public क्या है, इसे बोलते हैं एक्सेस स्पेसिफायर। क्या बोलते हैं? Access specifier. ये वो डिनोट करता है कि आप इस फंक्शन को, इस फंक्शन के साथ में आपने public कीवर्ड को यूज किया है, तो इस फंक्शन को आप कहां-कहां से एक्सेस कर सकते हो, ये एक्सेस स्पेसिफायर बताते हैं। तो हमने लिखा है public, इसका मतलब हम इस main function को कहीं से भी, इस क्लास के बाहर से भी, इस क्लास के अंदर से भी, कहीं से भी कोई भी चीज़ अगर आपने फंक्शन को public बनाया है तो उस फंक्शन को आप कहीं से भी कॉल कर सकते हो। अच्छा, आप एक बात बताओ, जो ये हमने प्रोग्राम लिखा, इस प्रोग्राम को हमें रन करना है ना, क्या फंक्शन ऑटोमेटिक कॉल हो जाते हैं? नहीं, फंक्शन ऑटोमेटिक कभी भी कॉल नहीं होते, उनको कॉल करना पड़ता है। चाहे हम फंक्शन को कॉल करें या कोई और फंक्शन को कॉल करे। कोई और फंक्शन को कॉल करे, इसका क्या मतलब है कि हमारा सिस्टम जो है वो खुद फंक्शन को कॉल करे, हमारा कंप्यूटर फंक्शन को कॉल करे। तो main function के साथ में यही होता है। जो हमने जेवीएम समझा था, जावा वर्चुअल मशीन, वो हमारे main function को कॉल करेगा। अब अगर जेवीएम हमारे main function को कॉल करना चाहता है तो इसको हमें public ही रखना पड़ेगा। अगर ये public नहीं होगा तो हम इसको क्लास के बाहर से एक्सेस कर ही नहीं सकते, और इसीलिए जेवीएम हमारे इस main function को कॉल कर सके, इसका एक्सेस स्पेसिफायर हमने public रखा है। एक्सेस स्पेसिफायर जावा में public, प्राइवेट, प्रोटेक्टेड, एक बाय डिफॉल्ट डिफॉल्ट होता है। तो इन इनमें आप कुछ भी यूज करें, लेकिन main के लिए ये प्री डिफाइंड है कि आपको इसको public ही यूज करना पड़ेगा। और ये क्या है, ये फंक्शन का नाम है main, इसको भी आपको ऐसे ही लिखना है। जब भी आप प्रोग्राम को स्टार्ट करोगे तो जो जेवीएम होगा वो इस main function को सर्च करेगा। main function तो आपके प्रोग्राम में होना ही होना चाहिए, है ना, नहीं तो आपका प्रोग्राम ही रन नहीं हो पाएगा। तो ये फंक्शन का नाम हो गया, ये हो गया एक्सेस स्पेसिफायर। फंक्शन का ये वायर्ड जो है ये है रिटर्न टाइप। फंक्शन वैल्यू को ना रिटर्न भी कर सकते हैं, है ना। अगर हम चाहें तो हम यहाँ से रिटर्न कीवर्ड का यूज करके वैल्यू को कुछ इस तरह से रिटर्न कर सकते हैं। हम लिखें रिटर्न, लेट से हमने रिटर्न किया वन, तो अगर हमने वन रिटर्न किया तो हम इंटीजर टाइप की वैल्यू को रिटर्न कर रहे हैं, तो इसका रिटर्न टाइप वायर्ड नहीं होगा, इंट होगा। लेकिन अभी हम यहाँ पर कुछ भी रिटर्न नहीं कर रहे हैं तो इसलिए इसका रिटर्न टाइप वायर्ड होगा। फंक्शन जिस टाइप की वैल्यू को रिटर्न करते हैं उनका रिटर्न टाइप वही होता है। यहाँ से हम कोई प्रिमिटिव टाइप की वैल्यू को भी रिटर्न कर सकते हैं, जैसे इंट, कैर, फ्लोट या डबल, या हम कोई ऑब्जेक्ट भी रिटर्न कर सकते हैं।
static, ये बहुत ही अमेजिंग चीज़ है। static चीज़ों के बारे में हमने अपने पिछले वीडियो में देखा था कि उनको अगर हमें एक्सेस करना है तो उनको हम एक्सेस करने के लिए हमें ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती, उनको हम डायरेक्ट क्लास का नाम यूज करके एक्सेस कर सकते हैं। जैसे आउट यहाँ पर एक static वेरिएबल था, इसलिए हमने क्लास का नाम सिस्टम डॉट करके आउट को एक्सेस कर लिया था यहाँ पर, है ना। प्रिंटलन static नहीं था, इसलिए हमें इस क्लास के ऑब्जेक्ट को यूज करना पड़ेगा प्रिंटलन को कॉल करने के लिए। इस क्लास का ऑब्जेक्ट यहाँ पर आउट था, इसलिए पहले हमने आउट को एक्सेस किया और जब आउट को एक्सेस किया तो हमने प्रिंटलन को एक्सेस कर लिया। तो static चीज़ों के बारे में एक खास बात होती है कि उनको अगर मुझे किसी फंक्शन को कॉल करना है, जैसे जेबीएम हमारे main function को कॉल करेगा। अब सोचो जेबीएम हमारे main function को कॉल करेगा, लेकिन कैसे करेगा यार? अगर इस फंक्शन को कॉल हमें करना है तो या तो हमें इस क्लास का ऑब्जेक्ट चाहिए, है ना, तब हम फंक्शन को कॉल कर सकते हैं। और अगर फंक्शन static हुआ तो हमें ऑब्जेक्ट की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, हम क्लास का नाम यूज करके ही फंक्शन को कॉल कर सकते हैं। और आप सोचो अगर ये main function static ना होता तो जेबीएम को पहले इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना पड़ता और फिर ऑब्जेक्ट का यूज करके डॉट ऑपरेटर लगा के इस main function को कॉल करना पड़ता, है ना। तो वो एक्स्ट्रा मेमोरी कंज्यूम होती वहां पर, है ना, क्योंकि वेरिएबल ऑब्जेक्ट बनाना पड़ता जेबीएम को इस क्लास का, तो मेमोरी कंज्यूम होती और वो मेमोरी फर्जी में कंज्यूम हो रही है, इसीलिए इसको हम लोगों ने क्या किया, static बना दिया। तो जब हमने इसको static बना दिया तो जेबीएम तो यार बहुत खुश हो जाएगा, उसको ऑब्जेक्ट नहीं बनाना पड़ेगा, मेमोरी बच जाएगी। तो सिंपली वो main function को कैसे कॉल करेगा, एग्जाम्पल क्लास का नाम लिखेगा और डॉट main करके इस main function को कॉल कर लेगा। जैसे यहाँ पर हम लोगों ने आउट को एक्सेस किया है, क्लास का नाम एलांग विथ डॉट ऑपरेटर, उसी तरह से वेरिएबल और उसी तरह से फंक्शन भी काम करते हैं। तो अगर जेबीएम main function को कॉल करेगा तो लिखेगा एग्जाम्पल डॉट करके main function का नाम लिख के कॉल कर लेगा। समझ बात आई? तो ये public static void main का समझ में आया। अब ये सिंपल सा अरे है, आपको पहले पता होगा कि हम लोग फंक्शन में आर्गूमेंट्स को पास कर सकते हैं। हम यहाँ पर कोई वेरिएबल पास करें प्रिमिटिव टाइप की, इंट कैर फ्लोट डबल, या हम लोग फंक्शन यहाँ पर तो हम लोग स्ट्रिंग का अरे ही पास करेंगे हमेशा, ये main function में फिक्स है। हम अदर फंक्शन की बात कर रहे हैं, हम वहां पर इंट कैर फ्लोट किसी भी टाइप की वैल्यू को पास कर सकते हैं। जैसे अभी हमने आपको लास्ट वीडियो में प्रिंटलन के बारे में दिखाया था, और आपको बताया था कि जो प्रिंटलन होता है उसके कई सारे वर्जन्स हैं, है ना। प्रिंटलन जो है वो प्रिंट स्ट्रीम क्लास का ऑब्जेक्ट है। ओरेकल की हम लोग वेबसाइट ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर हम लोग चलते हैं और प्रिंटलन के बारे में यहाँ पर हम लोग देखते हैं। देखिए इस प्रिंटलन मेथड में कुछ भी पास नहीं हो रहा है। इसमें हम लोग बूलियन टाइप की वैल्यू को पास कर रहे हैं, इसमें हम कैरेक्टर टाइप की वैल्यू को, इसमें हम लोगों ने कैर अरे पास कर दिया है। तो हम फंक्शन में डिफरेंट डिफरेंट टाइप की वैल्यू को पास कर सकते हैं। main function में हम हमेशा स्ट्रिंग का एक अरे पास करेंगे। स्ट्रिंग ये टाइप है, ये अरे को रिप्रेजेंट करता है और ये अरे का नाम है, है ना। और फिर उसके बाद हमने लिखा system dot out dot println hello world. अब आपको ये पता है कि ये लाइन क्या है, पिछले वीडियो में हमने बताई थी। ये लाइन सिंपली क्या करेगी, हमारे स्टैंडर्ड आउटपुट स्ट्रीम में जो कि हमारा कंसोल है उसमें डेटा को राइट करेगा। और डेटा क्या होगा, हेलो वर्ल्ड, है ना। अब प्रिंटलन के भी कई सारे फॉर्मेट्स होते हैं, उनको हम बारी बारी से देखेंगे। सिंपली हमने इसमें क्या किया, स्ट्रिंग को पास किया है, ये स्ट्रिंग है ना। और आप देखिए जो हमारे पास यहाँ पर प्रिंटलन है उसके कई सारे वर्जन्स में से एक वर्जन यहाँ पर है जो स्ट्रिंग टाइप की वैल्यू को एक्सेप्ट कर रहा है। तो जो हमने hello world as a string pass किया वो ये वाला फंक्शन हम लोग कॉल कर रहे हैं, है ना। यही वाला फंक्शन तो कॉल होगा, है ना। ओवरलोडिंग अगर आपको कॉन्सेप्ट पता है तो एग्जैक्ट मैच का कॉन्सेप्ट यहाँ पर लग जाएगा और हमारा यही वाला जो फंक्शन, जो प्रिंटलन स्ट्रिंग टाइप की वैल्यू को एक्सेप्ट कर रहा है वो वाला फंक्शन यहाँ पर कॉल हो जाएगा और कॉल होने के बाद ये हेलो वर्ल्ड हमारे आउटपुट स्क्रीन में प्रिंट हो जाएगा। खत्म। अब आपको इस एग्जाम्पल डॉट java प्रोग्राम को रन करना है तो आपको अपना सीएमडी इसी फोल्डर में ओपन करना है। तो यहाँ पर सिंपली आप ऊपर सीएमडी टाइप करके इंटर कर दीजिए। तो ये सीएमडी देख लीजिए यहीं पर ओपन हो गया। देखिए ई फोल्ड ई ड्राइव में java ट्यूट नाम से जो हमारा फोल्डर है यहीं पर हम हैं। अब आपको प्रोग्राम को कंपाइल करना पड़ेगा। कंपाइल करने के लिए हम लोगों ने, हम लोग क्या करेंगे, java सी का पाथ यूज करेंगे। ये देखिए आपने java सी लिख दिया आपने, ये हमारा कंपाइलर है। आप इसका वर्जन देखिए जो हमने इंस्टॉल किया था ये वर्जन है। ये java सी क्या है, कंपाइलर है जो हमारे इस java प्रोग्राम को कंपाइल कर देगा। ओके, तो कंपाइल करने के लिए हम लोग क्या लिखेंगे, लिखेंगे java सी, ये कंपाइलर का नाम लिखेंगे और अपनी क्लास का नाम लिखेंगे एग्जाम्पल डॉट java. हमने लिखा ई एक्स सी और टैब की दबा दिया तो वो ऑटोमेटिक कंप्लीट कर दिया। तो हमने लिखा java C example dot Java. अब अगर हमारे इस एग्जाम्पल डॉट java फाइल में कोई एरर नहीं होगी तो हमारा प्रोग्राम कंपाइल हो जाएगा और एक एग्जाम्पल डॉट क्लास नाम से फाइल बन जाएगी। तो आप यहाँ पर देखना एक एग्जाम्पल डॉट क्लास नाम से फाइल बनेगी जब ये हमारा प्रोग्राम सक्सेसफुली कंपाइल हो जाएगा। तो मैंने इंटर कर दिया, ये हमारा प्रोग्राम कंपाइल हो रहा है, कंपाइल हो गया। तो यहाँ पर आप देखिए एग्जाम्पल डॉट क्लास नाम से फाइल बन गई और ये हमारा है बाइट कोड जो कि मशीन इंडिपेंडेंट होता है, है ना। तो हमारा प्रोग्राम कंपाइल हो गया। अगर हमारे प्रोग्राम में कुछ एरर होती तो हमें यहाँ पर एरर दिखती। एरर अगर होती तो हम फिर से अपने एग्जाम्पल डॉट java फाइल को ओपन करके एरर को दूर करते और फिर उसे कंपाइल करते फिर से।
अब अगर आपको रन करना है तो रन करने के लिए आपको लिखना पड़ेगा java और अपने फाइल का नाम लिख दिए जिस भी फाइल को आपको रन करना है। तो हमने लिखा java और लिखा एग्जाम्पल अपने क्लास का नाम। जैसे मैंने इंटर किया तो जो हेलो वर्ल्ड प्रिंट करने का प्रोग्राम हमने लिखा था वो हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो जाएगा। कहाँ पर प्रिंट होगा? हमारे यहीं पर प्रिंट होगा। हमने इंटर अभी नहीं किया, मैं इंटर कर देता हूँ। अब ये हमारा सिस्टम ही हैंग कर जाएगा। और ये देखिए जैसे हमने java और एग्जाम्पल अपने क्लास का नाम करके इंटर किया तो यहाँ पर हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो गया है। आप इस प्रोग्राम को फाइल को ओपन के लिए देखिए हमने यहाँ पर हेलो वर्ल्ड प्रिंट किया था तो ये हेलो वर्ल्ड यहाँ पर प्रिंट हो गया। अब ये हेलो वर्ल्ड हमारे कंसोल पर क्यों प्रिंट हुआ? क्योंकि हमने आउट ऑब्जेक्ट का यूज़ करके प्रिंटलन मेथड को कॉल किया है और जो ये हमारा सिस्टम डॉट आउट है ये हमारे स्टैंडर्ड आउटपुट स्ट्रीम यानी कि कंसोल को रिप्रेजेंट करता है, इसलिए हमारा डेटा कंसोल पर राइट हो गया है। अब मैं आपको इस प्रोग्राम को क्लोज करता हूं और यहाँ पर हमारे पास एक फाइल है टेस्ट डॉट java. यहाँ पर इस फाइल में हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पर हम लोग इस फाइल फाइल में कुछ प्रोग्राम को लिखा। इस फाइल का नाम हमने रखा है टेस्ट, है ना। तो इसमें हमने कुछ प्रोग्राम लिखा है। अभी हमने आपको बताया था, क्या बताया था कि अगर हम अपना प्रिंट स्ट्रीम क्लास का ऑब्जेक्ट बनाएं तो हमने यहाँ पर पीएस ऑब्जेक्ट बनाया और इसको हम किसी के साथ में एसोसिएट करेंगे, या तो अपने standard output stream system dot out के साथ में एसोसिएट कर दें या हम किसी फाइल के साथ में एसोसिएट कर दें। और अगर हमने फाइल के साथ में एसोसिएट कर दिया तो जब मैं पीएस का यूज करके प्रिंटलन को कॉल करके राइट परफॉर्म करूंगा तो वो हमारी इस फाइल में चला जाएगा, है ना। तो चलिए मैं उसको भी दिखाता हूँ। इस प्रोग्राम को आप देखिए, इस प्रोग्राम को आपको समझना नहीं है, बस हिंट लेना है। देखिए हमने क्या किया, print stream PS equal to new print stream और हमने लिखा file one dot T X T. इसका मतलब हमने इस पीएस के साथ में अपनी इस स्ट्रीम को एसोसिएट कर दिया जो कि है file one dot T X T. फिर हमने क्या किया, पीएस का यूज करके प्रिंटलन यूज किया, प्रिंटलन मेथड कॉल करके उसमें पास किया द बेस्ट java course. तो ये डेटा कहाँ पर राइट होगा, ये डेटा इस file one dot T X T में राइट होगा। फिर हमने P S dot println उसमें कुछ पास नहीं किया तो सिंपली एक न्यू लाइन यानी कि स्पेस प्रिंट हो जाएगा इस फाइल में। फिर हमने पी एस का यूज करके प्रिंटलन मेथड कॉल करके लिखा आई लव java, तो ये, ये वाला फिर से हमारी इस फाइल में राइट हो जाएगा, है ना। बस इतना ही आपको समझना है इसमें, अभी आपको कुछ नहीं समझना है, बस ये चार पांच लाइन आपको कोड समझना है, आगे ये सब कुछ आपको मैं समझा ही दूंगा। ओके, अब इस प्रोग्राम को चलिए हम लोग कंपाइल और रन करते हैं। तो उससे पहले हमें ना ये file one dot T X T file बनानी पड़ेगी। फाइल अगर हम नहीं बनाएंगे तो एरर आ जाएगी हमारे प्रोग्राम में। चलिए उसको भी मैं करके दिखा देता हूं कि एरर किस तरह से आती है, अगर आ रही है तो। तो इस बार हमें प्रोग्राम को कंपाइल करना है, कौन से वाले फाइल को, जो टेस्ट डॉट java है। तो मैं लिखता हूं टेस्ट डॉट java, इसको मैं कंपाइल कर रहा हूँ। जैसे हमने कंपाइल किया तो यहाँ पर देखिए, हाँ जो कंपाइल हमने किया तो हमारा ये जो फाइल थी, मतलब हमारा जो फाइल था टेस्ट वो कंपाइल हो गया है, है ना। अब हम लोग इसको रन करते हैं। तो रन करने के लिए हम लोग लिखेंगे java सी डॉट टेस्ट। तो यहाँ पर देखिए हमने जब रन किया तो हमारी जो file one dot T X T थी वो नहीं थी, लेकिन यहाँ पर बन गई, वो यहाँ पर बन गई। अगर हम file one dot T X T बना दिए होते तो दोबारा से file one dot T X T ना बनती, है ना। मैं आपको फिर से दिखाता हूँ, मैं टेस्ट डॉट क्लास और ये file one dot T X T को मैं डिलीट कर देता हूँ और फिर से मैं इस फाइल को अपने कंपाइल करता हूँ। कंपाइल करने के लिए लिखूंगा java C test dot java, तो एक टेस्ट डॉट क्लास फाइल बनेगी। यहीं पर देखना, ये देखिए फाइल बन गई। अब मैं इसको रन करूंगा तो क्योंकि file one dot T X T हमारे यहाँ पर फोल्डर में नहीं है तो एक फाइल बनेगी और बनने के साथ साथ उसमें डेटा राइट हो जाएगा। मैं ऐसे कर लेता हूं, देखना है आप ध्यान से। मैं इसको इंटर कर देता हूं, मैंने इंटर कर दिया, file one dot T X T बनी और इसका साइज देखिए वन के बी। मैं इसको ओपन करता हूं और यहां पर देखिए द बेस्ट java course, फिर एक नई लाइन और एक आई लव java. ये डेटा कहां पर राइट हुआ? हमारे फाइल में। और आप कंसोल को देखो, कंसोल में क्या डेटा यहां पर राइट हुआ? नहीं। इसका मतलब जब हम प्रिंट स्ट्रीम क्लास का ऑब्जेक्ट बनाते हैं, उस ऑब्जेक्ट को जिस भी के साथ में हम लोग, जिस भी स्ट्रीम के साथ में हम लोग एसोसिएट कर देंगे, वहीं पर डेटा राइट हो जाएगा। समझ बात आई? इस प्रोग्राम को मैं क्लोज करता हूं। मेरे पास एक test one dot Java program है, इसको मैं ओपन करता हूं। यहां पर देखिए हमने क्या किया, सिंपली वही आपको समझना है, ज़्यादा आपको कुछ इसमें समझना नहीं है अभी। प्रिंट स्ट्रीम पीएस का हमने एक ऑब्जेक्ट बना न्यू और इसमें हमने अपने सिस्टम डॉट आउट को एसोसिएट कर दिया पीएस के साथ में, है ना। तो हमने अपने स्टैंडर्ड आउटपुट स्ट्रीम यानी कि कंसोल को ही एसोसिएट कर दिया। तो जब मैं पीएस का यूज करके प्रिंटल मेथड को कॉल करूंगा तो इस बार जो राइटिंग परफॉर्म होगा सेम चीज वो कहाँ होगा, इस स्टैंडर्ड आउटपुट स्ट्रीम यानी कि हमारे इस कंसोल पर राइट हो जाएगा। तो चलिए हम इसको क्लोज कर देते हैं और ये test one dot Java file को भी, तो हम लोग test one dot Java file को भी कंपाइल और रन करते हैं। तो हम लोग लिखेंगे Java C test one dot Java. तो हमने कंपाइल कर दिया प्रोग्राम को, हमारे प्रोग्राम में कोई एरर नहीं थी, इसलिए देखिए टेस्ट वन डॉट क्लास नाम से फाइल बन गई। अब हमें उसी को रन करना है तो हम लोग लिखेंगे java और टेस्ट वन लिख देंगे। तो इस बार जो डेटा राइट होगा वो कहाँ होगा, हमारे यहीं पर कंसोल में राइट होगा। देखिए the best Java course, I love Java, ये तीनों लाइन यहाँ पर कंसोल पे राइट हो गई हैं। अब आप एग्जाम्पल डॉट java फाइल को ओपन करिए और test one dot Java file को ओपन करके इन दोनों के कोड को आप समझिए।
देखिए यहाँ पर जब आप प्री डिफाइंड आउट का यूज करके प्रिंटलाइन को कॉल करेंगे तो आपको ये वाला जो काम है ये नहीं करना पड़ेगा। आप डायरेक्ट आउट का यूज करिए और डेटा राइट करिए, डेटा आपके कंसोल पर राइट हो जाएगा। लेकिन अगर आप आउट को नहीं यूज करना चाहते हैं, वो आउट को आप नहीं यूज करना चाहते, आप अपना ऑब्जेक्ट बनाना चाहते हो, तो फिर आपको ये सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी जो भी लिखा है। तो बेटर क्या है? बेटर ये है यार कि अगर हम लोगों को उन लोगों ने प्री डिफाइंड आउट ऑब्जेक्ट बना के दिया तो उसको हम यूटिलाइज करें, फर्जी में हज़ार लाइन का कोड ऐड नहीं करना है, ठीक है। तो हम लोग यही वाला फॉलो करेंगे, है ना। इसके साथ में और कुछ एडवांटेज हो सकते हैं जो मैंने आपको ना बताए हूँ, आगे भी हम चर्चा करेंगे। तो आप ये मत सोचना कि नहीं यार हम तो अपना ही बना के काम करेंगे, नहीं। इसके साथ में देखिए और भी कुछ चीज़ें यहाँ पर लिखी गई हैं, पी एस डॉट फ्लश, ये सारी चीज़ें कुछ और लिखा गया है ना, तो ये सारी चीज़ें आप मत भूलें। तो आप हम लोग ये नहीं करेंगे, जब भी आप किसी कुछ भी चीज़ को अगर आपको डेटा को राइट करना है अपने कंसोल पर, तो आप आउट ऑब्जेक्ट का यूज करके ही प्रिंटलाइन मेथड को कॉल करेंगे। समझ बात आया? आई होप किया गया होगा और java का बेसिक प्रोग्राम भी आपको समझ में आया होगा, सब कुछ स्टैंडर्ड आउटपुट स्ट्रीम क्या है, सिस्टम डॉट इन क्या है, सब कुछ आपको समझ में आया होगा। तो आपको इसका पिछला वीडियो भी देखना है, ओके। ऐसा नहीं है कि आप एक वीडियो देखिए काम खत्म। और अगर आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसको आप अपने दोस्तों के साथ में शेयर करो। मैं अपनी पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि मैं आपको समझा पाऊँ जितना भी मुझे आता है, जितनी भी चीज़ें मैंने पढ़ी हैं अभी तक, वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पर कवर कर रहा हूँ, है ना। पढ़ने, पढ़ाई यहाँ से वीडियो देखने स्टार्ट करने से पहले यहाँ पर हमने कुछ लिखा भी है, इसको भी आप पढ़ो कि यहाँ पर क्या लिखा है हमने, ओके। इसको भी पढ़ो, उसके बाद अपना पढ़ाई स्टार्ट करो, ठीक है। सो थैंक यू.